हे दोस्तों करी लिव्स यानि कडी पता का बहुत लोग अलग अलग तरीके से इस्तमाल करते हैं क्योंकि ये वजन कम करने में हेल्प करते हैं और इनमें विटामिन A, B और B2 की मातरा भी बहुत होती है कडी पता उनके खुश्बू और अलग टेस्ट के लिए जाना जाता है और इसके बहुत से हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं और इसलिए बहुत से लोग इसे खाने में रोज इस्तमाल करते हैं जैसे इडली डोसा में चटनी में यूज़ करते हैं, दाल चाउल में यूज़ करते हैं, सबजी में उसे यूज़ करते हैं, चेवडा में यूज़ करते हैं, और कोई special डिशो तो भी कड़ी पते का यूज़ करते हैं जिससे ये आपकी बॉड़ी को oxidative stress और free radicals से लड़ने में मदद करता है और आपकी बॉड़ी को healthy रखता है दूसरा weight loss यानि curry leaves का extract यानि इसका juice पीने से आपका version कम होता है और वो भी सिर्फ 25-30 दिनों में लेकिन आपको इसका juice सुबर रोज खाली पेट पीना चाहिए दिन अच्छी हो जाएगी और acne, महासे और pimple भी गायब हो जाएगे चौथा improves morning sickness and nausea यानि सुबर खाली पेट curry leaves का सेवन करने से आपको उल्टिया होने जैसा महसूस नहीं होगा और आप fresh feel करेंगे पाँचवा, lowers chances of heart disease एक research study के हिसाब से curry leaves का सेवन करने से body में cholesterol और triglycerides का level कम होता है जिससे आपको heart disease होने के chances भी कम हो जाते हैं छटा, boosts digestion and improves blood circulation यानि curry leaves का सेवन करने से आपकी पाचन शक्ती अच्छी होती है और body में blood circulation भी अच्छा होता है जिससे organs healthy रहते हैं साथवा, may have neuroprotective properties यानि curry leaves का सेवन करने से आपको Alzheimer's जैसी बीमारी होने के chances बहुत कम होते हैं क्योंकि इनका सेवन करने से आपकी body में brain protecting antioxidants रिलीज होते हैं जो brain और memory cells को damage होने से बचाते हैं आठवा, may have anti-cancer effects यानि एक study के हिसाब से curry leaves के extract से breast cancer का growth कम होता है एक और study के according curry leaves के रस का सेवन करने से cancer cells का growth कंट्रोल किया जा सकता है नवा, blood sugar control यानि जानवरों पे की गई study के हिसाब से curry leaves के रस का सेवन करने से blood sugar control होता है और diabetes को होने से रोका जा सकता है दसवा, pain relieving properties यानि चुहों में की गई एक study के हिसाब से इसका सेवन करने से दर्द भी कम होता है लेकिन इंसानों पे इसकी study के अभी तक कोई data नहीं है ग्यारवा, anti-inflammatory effects यानि research study में ये भी प्रूव किया है कि curry leaves में anti-inflammatory properties हैं जिससे genes या proteins का body में inflammation नहीं होता और आप कई बिमारियों से बच सकते हैं बारवा, anti-bacterial properties यानि इसका सेवन करने से harmful bacteria जैसे corinobacterium और streptococcus ionis ऐसे bacteria से body को बचाने में help करता है तेरवा, good for eyesight यानि curry leaves आँखों के लिए बहुत helpful है और ये cataract को होने से रोक सकता है क्योंकि इसमें vitamin A होता है दोस्तों, किसी भी दवाई का testing पहले जानवरों में होता है और फिर इंसारों में और results अच्छे होने के बाद ही उसे commercial यानि बेचने की permission दी जाती है और इसलिए pregnant woman और स्तनपन कराने वाली महिलाओं को डॉक्टर की सला के बगएर इसका सेवर नहीं करना चाहिए क्योंकि उनमें इसके फायदे और नुकसान के बारे में ज़्यादा information नहीं है curry leaves को वैसे तो इंडिया में बहुत लोग अनेक प्रकार की treatment के लिए यूज़ करते हैं और ठीक भी हो रहे हैं लेकिन कहीं documented नहीं है यानि इसका officially इंसानों पे trial का data और record नहीं है इसलिए आप कभी भी करी लिए उस किसी भी disease या symptoms को treat करने के लिए use करें उससे पहले doctor की सलत जरूर ले ताकि आपको सही treatment मिल सके और आप अच्छे से अपनी life enjoy कर सको आपको ये वीडियो कैसा लगाईए comment करके बताईए और पसंद आया है तो like जरूर करें शेर करें इस वीडियो को अपने friends और family के साथ जो कड़ी पता के फाइदे जानना चाते हो सब्सक्राइब करें चैनल संजे मिना को और मेरे आगे की वीडियो देखने के लिए notification bell पे click करके notification on कर लें finally thank you for watching the video